दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा अपने mobile को update कैसे करते हैं। अगर आप अपने mobile को अपडेट कर लेंगे तो आपका मोबाइल हैंग भी नहीं होगा और आपके मोबाइल में जितने भी बग्स होंगे वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। जब भी मोबाइल में software update आता है तो आपके मोबाइल में एक नोटिफिकेशन आता है, इस तरह से आप देख सकते हैं System Update available. ठीक है, इस तरह से आपको नोटिफिकेशन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके आप अपने mobile को अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको इस तरह से नोटिफिकेशन नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आप आएंगे थोड़ा सा तो आपको यहाँ पर एक नोटिफिकेशन शो होगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं, आप देख सकते हैं System Update, यहाँ पर एक डॉट दिखाई दे रहा है। इसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख सकते हैं डाउनलोड और इंस्टॉल, यहाँ पर आपको अपडेट में क्या क्या मिलने वाला है, कितने MB का अपडेट है, वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई देगी। मोबाइल को अपडेट करने से पहले कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल को चार्ज कर लेना है। कम से कम 50% आपके फोन में चार्जिंग होना चाहिए और आपके मोबाइल में 1 GB से लेकर 2 GB तक डेटा भी होना चाहिए, क्योंकि कभी कभी अपडेट्स काफी बड़े होते हैं। तो अगर आपके मोबाइल में MB कम होगा तो आपका जो अपडेट है वो डाउनलोड नहीं होगा। ठीक है, तो आपको अपने मोबाइल को अपडेट अगर करना है तो आपको यहां पर आ जाना है या फिर आपको नोटिफिकेशन पैनल पर क्लिक कर देना है, तो यहीं पर आप आ जाएंगे। आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर अपडेट जो है वो डाउनलोड हो रहा है। तो दोस्तों अपडेट डाउनलोड होने में काफी समय लगता है, 15 से 20 मिनट लग जाते हैं। तो आपको अपने मोबाइल में अपडेट को पूरी तरह से डाउनलोड होने देना है। यहां पर मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देता हूं। डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। आपका मोबाइल रिस्टार्ट होगा, अपने आप स्विच ऑफ हो जाएगा, उसके बाद अपने आप स्विच ऑन होगा। आपको कोई भी बटन नहीं दबाना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ और प्रोसेस होगा, कुछ और फाइल डाउनलोड होगी, तो आपको यहाँ पर डाउनलोडिंग पूरी कंप्लीट होने देना है। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद फिर से दोस्तों आपका मोबाइल जो है वो ऑफ होगा, उसके बाद फिर खुद ब खुद ऑन हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों फिर कुछ यहाँ पर प्रोसेस होगा, तो आपको इस प्रोसेस को भी पूरा कंप्लीट होने देना है। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद मोबाइल ऑन हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपने मोबाइल को अनलॉक कर लेना है। अनलॉक करने के बाद दोस्तों आपका मोबाइल ऑन हो जाएगा। मोबाइल को ऑन होने के बाद दोस्तों आपको कम से कम 10 से 15 मिनट यूज नहीं करना है। आपको मोबाइल को इस तरह से साइड में रख देना है। 10-15 मिनट के बाद आपको मोबाइल यूज करना है। अगर आप अपडेट करने के बाद फौरन मोबाइल यूज करेंगे तो आपका मोबाइल स्लो चलेगा, मोबाइल हैंग करेगा। लेकिन आप 10-15 मिनट के बाद यूज करेंगे तो आप देखेंगे आपके मोबाइल की जो परफॉर्मेंस है पहले से बढ़ जाएगी और आपका मोबाइल हैंग भी नहीं होगा। तो इस तरह से आप किसी भी एंड्रॉइड फोन को अपडेट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।